हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। बीए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों ईयर के लिए महत्वपूर्ण सेशन भारतीय राजनीतिक चिंतक, ठीक है ना। तो दोस्तों ये जो सब्जेक्ट है भारतीय राजनीतिक चिंतक वाला, बेसिकली तो हम जो है BA 2nd year के सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ा रहे हैं, बट ये आपके सिलेबस में BA 1st year में भी देखने को मिल सकता है और थर्ड ईयर में भी देखने को मिल सकता है। तो आप बिल्कुल निसंकोच होकर के बिना किसी डाउट के आप सेशन को, अगर आपके थर्ड ईयर में भी ये सेशन है तो भी आप इसे निश्चित रूप से फॉलो कर सकते हैं। आइए दोस्तों, आज के सेशन में हम बात करेंगे आज के महत्वपूर्ण टॉपिक मनु के राज्य संबंधी विचारों पर। तो दोस्तों इससे पहले का हमारा सेशन हुआ था लेक्चर नंबर दो में हमने बात की थी भारत, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के बारे में, उसके बारे में संपूर्ण दृष्टिकोण से पूरे अच्छे से समझने का प्रयास किया था। उसी प्रकार दोस्तों उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए टॉपिक वाइज टॉपिक सिलेबस को कंप्लीट करते हुए मनु के आज हम राज्य संबंधी विचारों पर फोकस करने वाले हैं। आइए डायरेक्टली सेशन पर मूव करते हैं। दोस्तों एक नजर आप जो है इस यूनिट पर भी डाल लीजिए, यूनिट में जो डेटा है उस पर भी डाल लीजिए, जिससे कि आपको क्लियर हो जाए कि इस पूरे, अ, फर्स्ट यूनिट में हमें पढ़ना क्या-क्या है। तो दोस्तों फर्स्ट यूनिट का पहला टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हमने भारतीय राजनीतिक चिंतन के परिचय पर प्रकृति, स्रोत और विभिन्न विशेषताओं पर चर्चा की थी। ठीक है, आज के सेशन में हम बात करेंगे मनु के, मनु के राज्य संबंधी विचारों पर। मनु के राज्य संबंधी विचारों पर डिस्कस करते हुए दोस्तों राज्य की उत्पत्ति के बारे में समझेंगे, स्वरूप के बारे में समझेंगे। इसके बाद दोस्तों, इसके बाद में, अ, मनु को लेकर के लगभग दो या तीन सेशन होंगे, दो या तीन पार्ट में मनु वाले कंसेप्ट को या मनु वाले टॉपिक को हम कंप्लीट करने वाले हैं। नेक्स्ट टॉपिक में हम saptang sidhant, ठीक है, सब मंडल सिद्धांत और षणगुण सिद्धांत, है ना, तो ये तीन सिद्धांतों, सिद्धांतों को हम नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे और इसके बचे हुए पार्ट को हम थर्ड सेशन में कंप्लीट करेंगे, जिससे कि अनावश्यक रूप से सेशन ज्यादा लंबा ना हो। और उसी प्रकार से नेक्स्ट जो होगा कौटिल्य पर हम चर्चा करेंगे। इसी के साथ में हमारी फर्स्ट यूनिट में जो ये दो विद्वान रहे हैं, प्राचीन विद्वान रहे हैं, मनु और कौटिल्य, इनको हम कंप्लीट कर लेंगे। क्लियर है? और बाकी अगर आपको जानना है कि इस पूरी सीरीज में, इस पूरे सब्जेक्ट में हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं दोस्तों, तो इसके पहला जो लेक्चर है, लेक्चर नंबर वन है, जिसमें हमने सिलेबस को एनालाइज करवाया है, उसको एक बार देख लीजिए। छोटा सा सेशन है, मुश्किल से पंद्रह, दस से बारह मिनट का सेशन है, उसको एक बार देख लीजिए। तो वहां पर सभी टॉपिकों को हमने डिस्कस करवाया है, किन किन टॉपिकों को हम कवर करने वाले हैं इस सीरीज में, ठीक है ना। चलिए आइए शुरू करते हैं दोस्तों हम सेशन आज का। तो इस टॉपिक में हमें क्या-क्या पढ़ना है, सबसे पहले हम बात करेंगे मनु के राज्य संबंधी विचारों के परिचय से, इसको हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद हम बात करने वाले हैं कि मनु के, मनु स्मृति के अकॉर्डिंग राजा की स्थिति क्या होनी चाहिए या राजा की योग्यता क्या होनी चाहिए, है ना, मतलब किस प्रकार के राजा का वर्णन मनु ने अपनी मनुस्मृति में किया है।
इसके बाद हम बात करेंगे किस राजा के राजा में कौन कौन से गुण होना आवश्यक है। इसके बाद में हम लास्ट टॉपिक में बात करेंगे कि राजा के कार्य क्या है। क्लियर है? तो आज के सेशन में सिर्फ और सिर्फ हम बात करेंगे कि राज्य के संबंध में किस प्रकार के विचार को मनु ने जो है प्रस्तावित किए थे या प्रकट किए थे, तो उन सभी के बारे में जानने का पूरे विस्तार से और व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास करेंगे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपने आज का सेशन, जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं मनु के राज्य संबंधी विचारों के अंतर्गत। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि मनु ने दोस्तों, अगर हम प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतकों की बात करें, है ना, पॉलिटिकल थिंकर्स की अगर बात करें प्राचीन की, तो यहां पर मनु का नाम सबसे पहले आता है। मनु का नाम सबसे पहले आता है, जिन्होंने राज्य के संबंध में या कहें कि राजनीति से रिलेटेड अपने विचार प्रकट किए थे। और उन्हीं विचारों के अंतर्गत इन्होंने राज्य की उत्पत्ति जो है ईश्वरी, ईश्वर के द्वारा राज्य की उत्पत्ति को लेकर समर्थन दिया था, या इन्होंने जो अपनी कृति लिखी है मनुस्मृति, इनकी एक कृति है, काफी प्रसिद्ध कृति है मनुस्मृति, मनुस्मृति। तो इसी मनुस्मृति में इन्होंने राज्य के सम, राज्य के संबंध में सभी विचार इन्होंने मनुस्मृति में ही उल्लेखित किए थे। और मनुस्मृति के अनुसार ही कहा जा सकता है कि मनु ने राज्य के संबंध में, राज्य के संबंध में स्पष्ट रूप से कहा है कि राज्य की जो उत्पत्ति हुई है वो ईश्वरीय कृपा से हुई है, मतलब ईश्वर के द्वारा हुई है। क्लियर है? इनके हालांकि पूरे विचारों को हम पूरे विस्तार से आगे समझने वाले हैं, पूरे विस्तार समझने वाले, लेकिन आपको देखिए कितनी आवश्यकता अभी आपको है उतनी आवश्यकता के अनुसार अगर आप लेते जाएंगे तो कंफ्यूजन से आप हमेशा दूर रहेंगे, है ना। विचारों को जब अगर आप मनु के राज्य संबंधी विचारों को अभी हम लगभग पांच छह स्लाइड में कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन इनकी जब विस्तार पूर्वक पुस्तक पढ़ने बैठोगे तो उसमें बहुत सारे विचार मिलेंगे, लेकिन आपको आवश्यकता जितनी है ना उतना लीजिए, उतना करिए, है ना। जैसे जैसे आपकी आवश्यकता बड़ी बढ़ती जाए वैसे वैसे आप उसका जो है जो एरिया है उस एरिया को भी बढ़ाते चले जाइए, समझने के सब विस्तार देते चले जाइए, तो कंफ्यूजन आपको कभी रहेगी नहीं। Topic wise topic, point to point अगर आप कवर करने का प्रयास करेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर आपको जानना आवश्यक है कि मनुस्मृति के अकॉर्डिंग राज्य या राजा के संबंध में मनु ने जो विचार प्रस्तुत किए हैं उन विचारों के अनुसार, उन विचारों के अनुसार राज्य की उत्पत्ति जो हुई है दोस्तों, राज्य की जो उत्पत्ति हुई है उसमें दो सिद्धांतों का विशेष महत्व दिया गया है, दो सिद्धांतों को विशेष महत्व दिया गया है। राज्य की उत्पत्ति को लेकर के मनुस्मृति में दो सिद्धांतों को महत्व दिया गया है और वो दो सिद्धांत है दैवीय सिद्धांत और समझौता सिद्धांत। अब इसको दोनों को आपको अच्छे से याद रखना है, याद के साथ समझना है। जैसे समझ लेंगे ना तो ये अपने आप याद हो जाएगा।
ऐसे सिंपल शब्दों में ऐसे कहिए कि मनु मनु ने अपनी कृति मनुस्मृति में राज्य की उत्पत्ति के संबंध में दो सिद्धांत प्रस्तावित किए हैं। उनमें प्रथम सिद्धांत है दैवीय सिद्धांत और दूसरा है सामाजिक समझौते का सिद्धांत, ठीक है ना। तो इन्होंने अपनी मनुस्मृति में ही कहा है कि राज्य का जो स्वरूप है, जो बाहरी स्वरूप है, वो दैवीय सिद्धांत की देन है। वही राज्य का जो आंतरिक स्वरूप होता है वो सामाजिक समझौते का सिद्धांत है। लेकिन इन दोनों सिद्धांतों को देने के बाद भी मनुस्मृति में ज्यादा जो महत्व दिया गया है वो दैवीय सिद्धांत को दिया गया है, ना कि सामाजिक समझौते के सिद्धांत को। लेकिन इनके सिद्धांत में समझौते का सिद्धांत भी परिलक्षित होता है। इसी कारण से दोस्तों हम इन दोनों सिद्धांतों को यहां पर अच्छे से समझने वाले हैं। आई होप क्लियर होगा इतना, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले सिद्धांत की, दैवीय सिद्धांत की। तो दैवीय सिद्धांत के बारे में जो सामान्य तथ्य है पहले उसको समझिए, अपने आप मैटर पूरा क्लियर हो जाएगा। दैवीय सिद्धांत का सिंपल सा, सिंपल सी थ्योरी है दोस्तों ये। इसमें राज्य की जो उत्पत्ति है वो व्यक्ति के द्वारा ना होकर के ईश्वर के द्वारा हुई है, ऐसा माना गया है, ठीक है ना। किसमें? दैवीय सिद्धांत में, राज्य की उत्पत्ति का दैवीय सिद्धांत। और इस दैवीय सिद्धांत में राज्य की उत्पत्ति मनुष्य के द्वारा ना हुई है, ना होकर के ईश्वर के द्वारा हुई है। और राज्य में एक राजा का होना आवश्यक होता है और इस राजा के अंदर विभिन्न आठ देवताओं का, आठ देवताओं के गुण समाहित होते हैं, इसलिए राजा को भी पृथ्वी पर अवतरित एक देवता के समान माना गया है। अर्थात ये कि राजा जो होता है वो कोई एक सामान्य मनुष्य ना होकर के ईश्वर का प्रतिनिधि होता है, है ना। ये सारी व्यवस्थाएं जो है दैवीय सिद्धांत के अंतर्गत देखने को मिलती है। अब ये दैवीय सिद्धांत क्यों दिया गया था? मनु के अनुसार, उनकी अवस्था के अनुसार मनु ने देखिए ये दैवीय सिद्धांत दिया। हालांकि सुनने में अजीब लगता है कि ये राज्य की उत्पत्ति मनुष्य ने नहीं बल्कि ईश्वर ने की है, ये कैसे एक्सेप्ट करे, है ना। लेकिन दोस्तों ये उनकी परिस्थिति के अनुसार, देश काल परिस्थिति शब्द सुना होगा आपने, देश काल परिस्थिति, तो जो परिस्थितियां उस समय थी उन परिस्थितियों के अनुसार मनु ने अपने विचार प्रकट किए। वो संभवतः पहली बार राज्य को लेकर के उन्होंने विचार दिए थे। इनसे पहले कोई ऐसे विद्वान नहीं थे भारतीय विद्वान जिन्होंने राज्य को लेकर कोई अपने सिद्धांत दिए हो, ठीक है ना। तो इन्होंने अपने समय की परिस्थितियां देखी और उन परिस्थितियों के अनुसार अपने विचार व्यक्त किए और किसमें किए, एक किताब लिखी मनुस्मृति। मनुस्मृति में इन्होंने अपने विचार प्रकट किए। तो मनु का मानना था कि उस समय के जो मनुष्य था, जो मनुष्य था, मनुष्य में विशेष रूप से, विशेष रूप से देवीय और आसुरी, देवीय और आसुरी मतलब अच्छे और बुरे दोनों गुण भरपूर मात्रा में थे।
और इन बुरे मतलब कि आसुरी गुणों के कारण ही उसमें झगड़ालू प्रवृत्ति पाई जाती थी, है ना। झगड़ालू स्वभाव का मनुष्य होता था। उस समय का मनुष्य शक्ति के आधार पर अपना जीवन यापन करता था। मतलब क्या हुआ कि उस समय जो है एक मत्स्य न्याय की प्रणाली थी, मत्स्य न्याय जो है प्रसिद्ध था, या ऐसा समझिए कि मत्स्य न्याय की धारणा व्याप्त थी। मत्स्य न्याय क्या होता है दोस्तों? जिसकी लाठी उसकी भैंस। ये कहावत तो आपने सुनी होगी ना, जिसकी लाठी उसकी भैंस, मतलब जिसके पास शक्ति है वही वहां का प्रधान होगा, मतलब उस समाज में उसी का वर्चस्व होगा। तो प्रत्येक व्यक्ति इस पर, इस परिस्थिति में प्रत्येक व्यक्ति अधिक से अधिक शक्ति अर्जित करके और समाज में अपना प्रभाव बढ़ाने का प्रयास करता था, और इस प्रयास के कारण, इस संघर्ष के कारण ही पूरा समाज जो है अराजकता से भर चुका था। तो इस अराजकता से समाज को मुक्त कराने के लिए ही मनु ने एक राजा की व्यवस्था की, या ऐसा कहिए कि मनुस्मृति में इस अराजकता से राज्य को मुक्त कराने के लिए, समाज को मुक्त कराने के लिए मनुस्मृति में एक राजा की व्यवस्था की गई ईश्वर के द्वारा, और वहां पर राजा को अत्यधिक महत्व दिया गया, यहां तक कि राजा को ईश्वर का अवतार माना गया या ईश्वर का अंश माना गया है। तो इस प्रकार से राजा का, राजा का विरोध करना या राजा का सम्मान ना करना एक बड़ा अपराध, अपराध की श्रेणी में रखा गया है, है ना। मतलब प्रत्येक व्यक्ति को राजा का जो है राजा की आज्ञा का पालन करना चाहिए। I hope ये पूरी कहानी है ना, ये स्टोरी समझ आई होगी आपको। अब थोड़ा सा इसका थ्योरेटिकल पार्ट दोस्तों देखिए, इसमें इस अब आपको ये पूरी कहानी समझ आएगी। देखिए, मनु के अनुसार प्रारंभिक अवस्था में ना तो राज्य था और ना ही कोई राजा हुआ करता था, है ना। तो प्रारंभ में जब ब्रह्मा ने सृष्टि का निर्माण किया तो समाज में अराजकता व्याप्त थी। उस समय समाज में अराजकता व्याप्त थी। क्यों थी अराजकता व्याप्त? क्योंकि, क्योंकि मानव जो है स्वभाव से, स्वभाव से देवीय और आसुरी दोनों गुणों से भरपूरता व्याप्त था, इसलिए राजा के बिना समाज में सुव्यवस्था नहीं रह पाती। तो मनुष्य, मनुष्य जो है परस्पर शक्ति के आधार पर ही अपने संबंध निर्धारित करता था, है ना। तो मनुष्यों में परस्पर ये जो संघर्ष होता था, शक्ति के कारण जो संघर्ष होता था, इस संघर्ष के कारण मत्स्य न्याय जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी। मत्स्य न्याय को याद रखिएगा दोस्तों, मत्स्य न्याय का अर्थ होता है जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी लाठी उसकी भैंस जैसी स्थिति उस समय समाज में पूरी तरह से व्याप्त हो चुकी थी। और इस व्यवस्था के कारण ही समाज में दोस्तों अराजकता, अराजकता आ चुकी थी। मतलब कि उस समय में, उस समय में समाज में ना कोई कानून था ना कोई नियम थे, और जिस समाज में या जिस राज्य में ना कोई कानून हो ना कोई नियम हो, वहां पर अराजकता आना स्वाभाविक है। और इसी कारण से उस समाज में अराजकता का साम्राज्य पूरी तरह से पनप चुका था, है ना, साम्राज्य बन चुका था। तो लोगों में इस कारण से भय उत्पन्न हो चुका था।
और इस भय से मुक्ति दिलाने के लिए ही ईश्वर ने क्या किया है, सृष्टि, राजा की सृष्टि की, राजा का निर्माण किया है। इस प्रकार राजा जो है देवीय रचना है, देवीय रचना है मतलब राजा ईश्वर का प्रतिनिधि माना गया है। किस सब, इस ये जो अध्ययन हमने देखा है किसके अनुसार, मनुस्मृति के अनुसार। ये बात विशेष याद रखिएगा आप लोग। यहाँ पर हम जो भी पढ़ने वाले हैं ना इस पूरे सेशन में, अभी से आने वाले दो तीन सेशन जितना भी पढ़ेंगे सब मनुस्मृति के अनुसार पढ़ने वाले, जो मनुस्मृति में कहा गया है। क्लियर है? तो दैवीय सिद्धांत में अब मुझे नहीं लगता है कि आपको इसमें कोई डाउट बचा होगा दैवीय सिद्धांत में। अब अगर आपसे कोई पूछेगा कि दैवीय सिद्धांत क्या था, तो आप फिर से बता देंगे कि मनु ने मनुस्मृति में दैवीय सिद्धांत का वर्णन किया है, जिसमें राज्य की उत्पत्ति के बारे में बताया उन्होंने, और उसमें कहा है कि राज्य की उत्पत्ति ईश्वर के, मनुष्य के द्वारा ना होकर के ईश्वर के द्वारा हुई है, और समाज का संचालन करने के लिए, समाज में व्याप्त अराजकता को खत्म करने के लिए, समाप्त करने के लिए वहां पर ईश्वर के द्वारा एक राजा का निर्माण किया गया है, और वो राजा ही समाज का उचित रूप से संचालन करता है, जहां पर प्रत्येक व्यक्ति को राजा की आज्ञा का पालन करना होता है। कोई भी व्यक्ति राजा का आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सकता। ये छोटी सी कहानी है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। I hope clear होगा दोस्तों, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं इसके सामाजिक समझौते का सिद्धांत पर, सामाजिक समझौते के सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी पर, है ना। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी पर इसको इजीली समझौते का सिद्धांत भी आप बोल सकते हो। अब देखिए इस कहानी से आपको एक बात समझ आ रही होगी दोस्तों। इससे पहले अगर आपने इसकी एक नेक्स्ट जो सीरीज चल रही है हमारी पाश्चात्य राजनीतिक विचारकों वाली, अगर उसको आपने पढ़ा होगा, उसको अगर आपने देखा होगा पाश्चात्य राजनीतिक विचारक वाले, तो उसमें हमने हॉब्स पर एक पूरा सेशन लिया था, लगभग दो क्लासेस उस पर हॉब्स पर हुई थी। वहां पर हमने देखा था कि हॉब्स ने भी, थॉमस हॉब्स ने भी जो है सामाजिक समझौते के का सिद्धांत दिया था। किसके लिए? राज्य के संबंधित विचारों के अंतर्गत ही एक सामाजिक समझौते का सिद्धांत दिया था। और उस हॉब्स के उस सिद्धांत के अनुसार राज्य की जो उत्पत्ति हुई थी, उस राज्य की उत्पत्ति जो है दोस्तों, उस राज्य में रहने वाले विभिन्न व्यक्तियों के आपसी समझौते से हुई थी। और जो लोगों में आपसी एग्रीमेंट हुआ था, जो समझौता हुआ था, उस समझौते के परिणाम स्वरूप एक राजा का राजा की उत्पत्ति हुई। राजा कैसे, राजा कोई पक्ष नहीं था, राजा कॉन्ट्रैक्ट करने वाला कोई पक्ष ना होकर के राजा वहां पर उस समझौते का परिणाम था। मतलब एक दूसरे व्यक्ति ने, समाज में एक दूसरे व्यक्ति ने आपस में समझौता किया है ना, कि हम सब मिलकर के हम अपने संपूर्ण अधिकार एक व्यक्ति को देते हैं जो कि राजा कहलाएगा, और वो निरंकुश रूप से हम पर निरंकुश राजतंत्र की स्थापना करेगा और हमारा संचालन करेगा, जिससे समाज में सुव्यवस्था की स्थापना हो जाए। ऐसा सिद्धांत था। तो उसी की झलक हमें मनु के सामाजिक समझौते के सिद्धांत में भी देखने को मिलती है। क्लियर है? ठीक है, चलिए आइए। ओ हो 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 हो, सॉरी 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 सॉरी।
<laughs> चलिए कोई बात नहीं, एक बार ट्राई कर लेते हैं, पेन चल रहा है। ओके, आइए थोड़ा सा इसको कंटिन्यू करते हैं, इसको समझिए एक बार। आ, वैसे एक बात याद रखिएगा दोस्तों, जैसा मैंने आपको स्पष्ट बताया था कि समझौते का सिद्धांत, तो देखिए दैवीय सिद्धांत में क्या बताया कि राज्य की उत्पत्ति, मनु ने जो मनुस्मृति में कहा है कि राज्य की उत्पत्ति अगर बाहरी रूप से देखी जाए तो दैवीय सिद्धांत का परिणाम है, है ना, और अगर राज्य की उत्पत्ति आंतरिक रूप से देखी जाए तो समझौते के सिद्धांत का परिणाम है। इस बात को आप याद रख करके अब इसको पढ़िए। देखिए मनु का राज्य उत्पत्ति सिद्धांत, राज्य उत्पत्ति का सिद्धांत, देवीय और सामाजिक समझौते का सिद्धांत, दोनों का इसमें एक विचित्र समन्वय देखने को मिलता है। दोनों ही सिद्धांत, दैवीय सिद्धांत और समझौते के सिद्धांत, दोनों सिद्धांतों का समन्वय हमें इन मनुस्मृति में देखने को मिलता है। मनुस्मृति के सातवें अध्याय में कहा गया है कि राज्य की उत्पत्ति बाहरी रूप से दैवीय सिद्धांत के द्वारा हुई है और आंतरिक रूप से सामाजिक समझौते के सिद्धांत द्वारा हुई है। किसमें? मनुस्मृति के सातवें अध्याय में, ठीक है ना। तो जैसा स्पष्ट किया जा चुका है कि राज्य की उत्पत्ति से पहले समाज की दशा कैसी थी? डरावनी थी। जब राज्य की उत्पत्ति नहीं हुई थी, अब चूंकि मनुष्य जब से पैदा हुआ है शुरू से तो राज्य नहीं होगा, बाद में राज्य का डेवलपमेंट हुआ, राज्य का विकास हुआ है, है ना। अब मनु विभिन्न विद्वान अलग अलग चरणों में राज्य का विकास मानते हैं, कोई बोलते हैं राज्य का विकास हुआ है, कोई बोलते हैं राज्य अवतरित हुआ है, कई प्रकार की विचारधारा है। लेकिन अभी फिलहाल हम मनु की विचारधारा को पढ़ रहे हैं, तो मनु की विचारधारा पर ही आप पूरा फोकस करेंगे, ठीक है ना। मैं साइड में इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट फिर बाद में कमेंट करते हैं, थोड़ा सा आप साइड में हो जाएगा ताकि हम नोट डाउन कर लें। बेसिकली तो वैसे तो नोट डाउन करने की आपको आवश्यकता पड़ती नहीं है, क्योंकि जब मैं आपको पीडीएफ दे ही रहा हूं तो आप शांति से बाद में पीडीएफ डाउनलोड करके भी आप नोट डाउन कर सकते हैं ना। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यहां पर दोस्तों राज्य की उत्पत्ति से पहले की अगर हम बात करें तो समाज की स्थिति कैसी थी? डरावनी थी। क्यों? क्योंकि चारों तरफ अराजकता व्याप्त थी, अराजकता फैली हुई थी, हर कोई व्यक्ति शक्ति अर्जित करने का प्रयास कर रहा था और शक्ति के आधार पर ही समाज में अपनी स्थिति को और दृढ़ करने का प्रयास कर रहा था। तो चारों तरफ अराजकता होने के कारण वहां का जो वातावरण था वो पूरी तरह भय से भर चुका था, डर से भर चुका था, है ना। तो अराजकता अवस्था का अंत करने के लिए ही ईश्वर ने राजा की सृष्टि की है। इस अराजकता को समाप्त करने के लिए ही ईश्वर ने राजा की सृष्टि की है। अब राजा के कौन-कौन से गुण होने चाहिए? जिस राजा की बात मनुस्मृति में की गई है उस राजा के गुण कैसे होना चाहिए, वो राजा होना कैसा चाहिए, वही आगे हम देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहां समझौते के सिद्धांत का सिंपल सा अर्थ है दोस्तों, जो थॉमस होब्स के विचार थे, थॉमस थॉमस होब्स का जो सिद्धांत था, है ना, थॉमस होब्स का जो सिद्धांत था सामाजिक समझौते का सिद्धांत, उसी से मिलता जुलता यहाँ मनुस्मृति में उस समझौते की बात की गई है। मतलब यहाँ पर विभिन्न व्यक्ति, विभिन्न व्यक्ति समाज के विभिन्न व्यक्ति समझौते के माध्यम से जो है अपनी व्यवस्था को निर्मित करते हैं और अपने सभी अधिकार राज्य को अर्पित कर देते हैं। ठीक है ना, मिलता जुलता बोला है मैंने, सेम टू सेम नहीं बोला, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि मनुस्मृति में जिस राजा की बात की गई है उस राज, वो राजा कैसा होना चाहिए, मतलब उसमें योग्यता कौन कौन सी योग्यता होना चाहिए, एक सामान्य व्यक्ति से ज्यादा किस प्रकार से योग्य होना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको प्रारंभ में बताया था कि मनु ने मनुस्मृति में राजा को ईश्वर की देन बताया है, ईश्वर का अवतार बताया है। उसी प्रकार से उस राजा में आठ देवताओं के गुण समाहित होते हैं, आठ देवताओं के गुण होते हैं। वो देवताओं का भी मैंने यहाँ पर नाम लिखा है, अगर आप चाहें तो याद कर सकते हैं, आपके लिए आवश्यक नहीं है, है ना, मतलब कि जरूरी नहीं है, चाहे तो आप कर सकते हैं। इंद्र, वायु, यम, सूर्य, अग्नि, वरुण, कुबेर, चंद्र, तो इन आठ देवताओं के गुण एक राजा में होते हैं, ऐसा मनुस्मृति में कहा गया है। और इसीलिए राजा की स्थिति राज्य में सर्वोच्च बताई गई है, ठीक है ना। तो राजा जो है धर्म का संस्थापक होता है, राजा सर्वोच्च है, राजा राज्य में सर्वोच्च है। लेकिन एक बात यहां पर और स्पष्ट कह दी गई है कि राजा धर्म का संस्थापक होगा। कौन होगा? राजा धर्म का संस्थापक होगा, धर्म से ऊपर नहीं होगा। राजा धर्म से ऊपर नहीं होगा, बल्कि राजा के सभी कार्य धर्म के अनुसार ही होने चाहिए। राजा कभी भी धर्म का उल्लंघन नहीं करे। तो उसको इस प्रकार का एक योग्य व्यक्ति होना चाहिए जो अपना प्रत्येक कार्य, जो अपना शासन संचालन से संबंधित प्रत्येक कार्य धर्म के अनुसार ही करे। क्लियर है? तो आगे कहा गया है कि कोई भी राज्य बिना राजा के चल नहीं सकता, है ना। तो राजा में यदि राजा, यदि राज्य में यदि राजा की अचानक से कभी मृत्यु हो जाती है, चाहे वो सामान्य परिस्थिति में हो जाए, चाहे वो युद्ध के समय में हो जाए, अगर राज्य से राजा की मृत्यु हो जाती है तो दूसरे राजा की तुरंत व्यवस्था कर लेनी चाहिए, तुरंत व्यवस्था राजा की कर लेना चाहिए, है ना। राजा का उत्तराधिकारी की व्यवस्था भी मनुस्मृति में की गई है और स्पष्ट रूप से कहा गया है कि राजा का जो ज्येष्ठ पुत्र होगा, जो बड़ा पुत्र होगा, वही युवराज घोषित होना चाहिए, वही युवराज होगा। वहीं पर हिंदू राजदर्शन के अंतर्गत प्रजा का रंजन, प्रजा का रंजन मतलब प्रजा को प्रसन्न करने वाला जो राजतंत्र होगा उसी का समर्थन किया गया। किसमें? हिंदू राजदर्शन में प्रजा को प्रसन्न करने वाले राजतंत्र का समर्थन किया गया है, ठीक है ना, जो कि मनुस्मृति से भी मिलता जुलता है, क्योंकि यहां पर भी भले ही राजा को सर्वो राज्य में सर्वोच्च स्थान दिया है, लेकिन उसके बाद भी प्रजा का भली भांति रूप से प्रजा की सुरक्षा करना, प्रजा के हितों को ध्यान में रखते हुए शासन का संचालन करने का आदेश राजा को दिया गया है।
ठीक है ना। हालांकि कोई भी व्यक्ति राजा की आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सकता, कोई भी व्यक्ति राजा के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता, कोई व्यक्ति राज, राजा के विरुद्ध क्रांति नहीं कर सकता, है ना, विद्रोह नहीं कर सकता, क्योंकि ये दंडनीय अपराध होंगे, ठीक है ना। तो लेकिन उसके बाद भी एक राजा भी, राजा के अंदर भी विभिन्न प्रकार के गुण होने चाहिए, जो गुण वाले कंसेप्ट में हम समझने वाले कि राजा में कौन कौन से गुण होने चाहिए एक अच्छा राजा होने के लिए। तो देश, राजा को देश काल परिस्थिति, शक्ति, विद्या और शास्त्र, इनका ध्यान रखते हुए ही अपना क्या कार्य करना चाहिए, अपना व्यवहार करना चाहिए, है ना। किस किस को? देश काल परिस्थिति को, शक्ति को, अपनी शक्ति क्या है, विद्या को या शास्त्रों को। शास्त्रों को भी अंत में शास्त्रों को भी देखना चाहिए, शास्त्रों के अनुसार ही उसे अपना व्यवहार करना चाहिए। उसमें सभी प्रकार के गुण होना चाहिए, क्षमा का गुण भी होना चाहिए, दया भी होना चाहिए, क्रोध, युद्ध, मैत्री, मित्रता करना, ये सारे जो कार्य हैं, ये सारे कार्य समय के अनुसार करना चाहिए, है ना। अनावश्यक रूप से क्रोध नहीं करना चाहिए, जरूरी ना होने पर युद्ध नहीं करना चाहिए, है ना, और हर किसी से मित्रता भी नहीं करना चाहिए। दंडित भी, जिस व्यक्ति को दंड दिया जाना चाहिए उसको बिना मतलब के क्षमा नहीं करना चाहिए, अनावश्यक रूप से दया भी नहीं दिखाना चाहिए, मतलब अनावश्यक रूप से उदार भी नहीं होना चाहिए, जिससे कि राजा का महत्व कम हो जाए, ठीक है ना। तो ये हमने योग्यताओं के कुछ बिंदुओं पर चर्चा की है। अब बात करते हैं कि ऐसे राजा के गुण कौन कौन से होने चाहिए। तो फटाफट कंप्लीट कर लीजिए दोस्तों, गुणों में आपको कुछ भी याद करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपल से है। देखिए, एक राजा को अच्छा राजा होने के लिए उसको ज्ञानी होना आवश्यक है, मृदु होना, मृदु मतलब कि मृदुभाषी और सत्यभाषी, मीठा बोलने वाला होना चाहिए, है ना, वो सत्य बोलने वाला होना चाहिए, विवेक होना चाहिए, उसके अंतर्गत विवेकी होना चाहिए और शास्त्रों के अनुसार कार्य करने वाला होना चाहिए, पहला गुण। दूसरा है कि जो जो राजा, मतलब कोई राजा जो है, वेदों के ज्ञाता जो ब्राह्मण होते हैं या विद्वान या वृद्ध लोग, इनके प्रति उसमें श्रद्धा होनी चाहिए, है ना। राजा को विनम्र होना चाहिए, उसको संयमी होना चाहिए, वेदों का ज्ञान उसके अंदर होना चाहिए, काम क्रोध मद मोह से दूर रहना चाहिए। उसके अलावा एक ऐसा राजा जिस जो युद्ध से भयभीत ना हो, है ना, युद्ध से भयभीत ना हो मतलब उसको समर्थवान राजा होना चाहिए। समर्थवान मतलब ये कि हर परिस्थिति का सामना करने की क्षमता उसके अंदर होनी चाहिए। इसके अलावा राजा को हमेशा मद्यपान, जुआ, पराई स्त्री, आकेट, इन सबसे यथासंभव दूर रहना चाहिए, यथासंभव है ना, जहां तक हो सके दूर रहना चाहिए। अनावश्यक रूप से अपना समय व्यर्थ में यहां पर बर्बाद ना करे। राजा को क्रोधी नहीं होना चाहिए, क्रोधी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब हमने बात की कि राजा जब संयमी होगा तो क्रोध अपने आप उसको नहीं आएगा, मतलब क्रोधी नहीं होना चाहिए। अगर राजा क्रोधी हुआ तो वो कई बुराइयों को जन्म देगा, जैसे कि चुगलखोरी करना, दुस्साहस, ईर्ष्या, दूसरों के में दोष निकालना, धन का अपहरण करना, कठोर वचन बोलना, कठोर दंड देना, ये सारी बुराइयां अपने आप ही उसमें आ जाएगी अगर राजा क्रोधी होगा तो। इसलिए राजा को एक संयमी होना चाहिए, विनम्र होना चाहिए। ये सारे गुण दोस्तों मनुस्मृति में एक राजा के लिए बताए गए हैं।
क्लियर है। नेक्स्ट है राजा के कार्य। तो विभिन्न प्रकार के कार्यों का भी वर्णन किया गया है कि एक अच्छे राजा को, एक गुणी राजा को, एक ज्ञानी राजा को किस प्रकार के कार्य करना चाहिए। तो पहले, पहला कार्य कर वसूलना, कर वसूलना उचित रूप से जनता से कर वसूले। इसके अलावा राजदूतों की नियुक्ति करे। इसके अलावा वेतन, वेतन देना किनको, जो भी कर्मचारी होंगे राज्य के उनको वेतन देने का कार्य राजा करेगा। शास्त्रों के द्वारा जो कार्य निषिद्ध कर दिए गए हैं, जिन कार्यों को करने से मना कर दिया गया है, उन कार्यों को ना करे। इसके अलावा किसी भी विषय पर बहुमत, बहुमत होने पर राजाज्ञा के अनुसार कार्य करना। राजा को हटी नहीं होना चाहिए कि यार मैं राजा हूं बस मेरी ही चलेगी, भाई वहां पर जो मंत्री बैठे हुए हैं अगर जिस पक्ष में बहुमत है उस बहुमत के अनुसार राजा को कार्य करना चाहिए। इसके अलावा अभियोगों का निर्णय करना, जो भी अभियोग आते हैं दरबार में उन दरबारों, उन अभियोगों को लेकर के उनका निर्णय करना, उचित निर्णय करना है ना, न्याय देना, ठीक है ना। और इसके अलावा शत्रुओं से अपराध के अनुसार धन वसूलना, शत्रुओं से जो जैसा उसका अपराध है वैसा, जैसे कि जिसे हम आर्थिक दंड के नाम से जानते हैं, तो आर्थिक दंड है ना, अपराध के अनुसार आर्थिक दंड निर्धारित करना। इसके अलावा अपराधियों से प्रायश्चित करवाना, ये सभी गुण जो है एक अच्छे राजा में होना चाहिए। माफ कीजिए, अच्छे गुणी राजा के ये सभी कार्य होते हैं, ये सभी कार्य एक अच्छा राजा करता है। क्लियर है? तो दोस्तों इस प्रकार से हमने चारों बिंदुओं पर वन बाय वन करके थोड़ा सा स्पीड से बात करने का प्रयास किया, जिससे कि अनावश्यक रूप से सेशन लंबा ना हो। नेक्स्ट सेशन जो होगा हमारा, मैं आपको प्रारंभ में ही बता चुका हूं कि मनु के मनुस्मृति में लिखित तीन सिद्धांत हैं दोस्तों, सप्तांग, मंडल और षणगुटी, षडगुण नीति का सिद्धांत। तो तीनों सिद्धांतों पर हम नेक्स्ट सेशन में तीनों सिद्धांतों पर ही चर्चा करेंगे। एक ही सिद्धांत में एक ही सेशन में तीनों सिद्धांत कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। और जी हाँ, जाने से पहले मैं इतना जरूर बता दूं, अगर सेशन आपको अच्छे लग रहे हैं, पसंद आ रहे हैं आपके लिए जो है, अगर आपको पसंद आने के साथ साथ अगर आपके स्टडी के अनुसार अगर आपके लिए उपयोगी हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आप निरंतर, आप जो है निरंतर रूप से पूरा कंप्लीट भी हमारे साथ कंप्लीट करना चाहते हैं विद नोट्स, निशुल्क रूप से, कोई चार्जेस नहीं, जल्दी से आप जो है टेलीग्राम ग्रुप को जरूर Join करें। Join करने से क्या होता है, आपको सभी क्लासेस वन बाय वन करके मिलना प्रारंभ हो जाती है, कोई भी सेशन आपसे छूटेगा नहीं। सभी सेशन हम इसी ग्रुप पर अपलोड करते हैं, जिससे कि अगर मान लेते हैं कभी दो चार दिन आपकी छुट्टी हो भी जाती है, आप किसी कारणवश कहीं बाहर चले जाते हैं, सेशन अटेंड नहीं कर पाते हैं, तो कोई क्लास आपकी मिस ना हो, इसके लिए ग्रुप बना दिया गया है। या ग्रुप पर सभी की लिंक निरंतर रूप से डाल दी जाती है, पर दिन के अनुसार डेट वाइज जो है आप सेशनों को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है ना। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद।